इस वीडियो का शिक्षण बिंदु है लौह अयस्क। खनिज संसाधन संबंधित वीडियो सीरीज का पार्ट वन ये वीडियो है। लौह अयस्क iron ore से संबंधित होगा। इसके मुख्य शिक्षण बिंदु लौह अयस्क के प्रकार और भारत में लौह अयस्क प्राप्ति स्थलों की जानकारी प्राप्त करेंगे और वीडियो के अंत में विश्व और राजस्थान के भी लौह प्राप्ति स्थलों की हम संक्षिप्त रूप से जानकारी प्राप्त करेंगे। आइए शुरू करते हैं, जानते हैं लौह अयस्क के बारे में। लौह अयस्क या आयरन, जिसको अंग्रेजी में iron ore बोलते हैं, यह वर्तमान युग का सबसे महत्वपूर्ण खनिज संसाधन है। वर्तमान युग एक यांत्रिक युग है और लोहा इस यांत्रिक युग में किसी भी देश के आर्थिक विकास की एक महत्वपूर्ण धुरी है। वर्तमान युग को लोह इस्पात युग की संज्ञा दी जाती है। लोहा एक ऐसी ऐसी वस्तु है, एक ऐसी धातु है जिसके बगैर अन्य उद्योगों का विकास तक संभव नहीं है। एक छोटी सी कील से लेकर, एक छोटी सी आलपिन से लेकर बड़े-बड़े जहाज लोहे से ही, लोहे की सहायता से ही बनाए जाते हैं। इसीलिए इस युग को लोहा इस्पात उद्योग कहते हैं। लोहे की कच्ची धातु को लौह अयस्क कहा जाता है। भारत को केंद्र में रखकर हम इस वीडियो सीरीज में इस लौह अयस्क को पढ़ने जा रहे हैं। तो हम बात कर लेते हैं भारत में। भारत में जो लोहा प्राप्त होता है वो काले और गेरू रंग में प्राप्त होता है और ये कुडप्पा और धारवाड़ युग की और जलज एवं आग्नेय चट्टानों से इसकी प्राप्ति होती है। भारत में जो लोहा अयस्क प्राप्त होता है उसमें लोहे की मात्रा लगभग 25 से लेकर बहत्तर प्रतिशत से और यहाँ तक कि कभी-कभार कई स्थलों पर पिछहत्तर प्रतिशत तक भी इसकी प्राप्ति होती है। अब हम जानते हैं कि भारत में प्राप्त लौह अयस्क के कितने प्रकार हैं। तो उनमें सबसे ऊपर रखेंगे हम सबसे सर्वोत्तम श्रेणी के प्रकार, जिसको हम मैग्नेटाइट बोलते हैं। मैग्नेटाइट में बहत्तर प्रतिशत तक, कहीं-कहीं पिछहत्तर प्रतिशत तक इस लौह अयस्क में लोहे की मात्रा होती है। इसका रंग काला या गहरा भूरा होता है और ये सर्वोत्तम किस्म का होता है जो आग्नेय शैलों में, आग्नेय शैलों से प्राप्त होता है। और भारत में इसके अनुमानित भंडार है इसका वो है लगभग तीन तीन सौ चालीस दशमलव आठ करोड़ टन ये आंके गए हैं। और ये सबसे उत्तम क्वालिटी का मैग्नेटाइट अयस्क है, वो सबसे उत्तम क्वालिटी का अयस्क है। दूसरे स्थान पर इस लोहा अयस्क का प्रकार है, उसमें महत्वपूर्ण है हेमेटाइट।
जो इसमें की मात्रा होती है वो होती है 60 से लेकर 70 प्रतिशत तक। यह लौह हेमेटाइट धारवाड़ या कुडप्पा समूह की चट्टानों से प्राप्त होता है और इसका रंग होता है लाल या भूरा रंग। और लौह अयस्क में ये ठोस कण या चूर्ण के रूप में पाया जाता है और भारत में ये बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। लगभग दस दशमलव जीरो पाँच अरब टन इसके भंडारों का आकलन किया गया है। तीसरे स्थान पर हम रखेंगे लिमोनाइट को। लिमोनाइट इसमें लोहे मात्रा होती है तीस से लेकर साठ प्रतिशत और ये परतदार चट्टानों से यह प्राप्त होता है। निम्न कोटि का लौह अयस्क है और इसका रंग लगभग पीलापन लिए हुए होता है। और चौथा मुख्य प्रकार है इसका, वो है सिडेराइट, जो 10 से लेकर 48 प्रतिशत इसमें लोहे की मात्रा होती है। इसका रंग राख या हल्का भूरा होता है। इसका उत्पादन अनार्थिक होता है क्योंकि इसमें लोहे से बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। लौह अयस्क के कुछ अन्य प्रकार जिनमें आयरन पायराइट से जोइथाइट ये भी हैं। भारत में लौह अयस्क के भंडार हैं वो पर्याप्त हैं। विश्व का लगभग 20 प्रतिशत भाग भारत में पाया जाता है। भारत के कुल लौह अयस्क भंडार में जो जो हमने बात की अभी ऊपर लौह अयस्क के प्रकार, उनमें मैग्नेटाइट के लगभग आठ प्रतिशत भंडार है। हेमेटाइट सर्वाधिक पाया जाता है, लगभग 85 परसेंट पिचासी प्रतिशत है भारत में हेमेटाइट का हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार है। और शेष में अन्य प्रकार के हैं, उनमें सात प्रतिशत भंडार भारत से प्राप्त होते हैं। अब इसको हमें जानेंगे भारत में लौह अयस्क के का उत्पादन और वितरण किस प्रकार से है वो देखते हैं। आइए जानें कि सबसे अधिक उत्पादन वर्तमान में नवीनतम आंकड़ों के अनुसार कौन से राज्य में है, तो उसमें हम रखेंगे कर्नाटक को। कर्नाटक देश के देश का कुल जो लोहा अयस्क का भंडार है वो कर्नाटक में 25 प्रतिशत यानी एक चौथाई भाग कर्नाटक में है। और उत्पादन भी नवीनतम आंकड़ों के मुताबिक यहाँ 26 प्रतिशत उत्पादन होकर के ये कर्नाटक भारत में प्रथम स्थान पर है। कुछ वर्षों पहले ओडिशा का स्थान था, वर्तमान में कर्नाटक का स्थान है। कर्नाटक में भारत की सर्वाधिक लौह अयस्क के भंडार है। यहाँ जो उत्खनन होता है उसमें हेमेटाइट लौह अयस्क का उत्खनन होता है इस राज्य में, जो 55 से लेकर पैंसठ प्रतिशत इस लौह अयस्क की मात्रा, इस लौह अयस्क में हेमेटाइट की मात्रा, लोह तत्व की मात्रा पाई जाती है, वो 55 से पैंसठ प्रतिशत होता है। कर्नाटक में दो जिले महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं इसके उत्पादन में, जिनमें हम रखेंगे चिकमंगलूर और बेल्लारी। बेल्लारी हॉस्पेट क्षेत्र है, वहाँ संदूर की पहाड़ी है।
और चिकमंगलूर में एक प्रसिद्ध, एक नहीं दो तीन प्रसिद्ध स्थल हैं जिनमें हम बार बार कई बार पढ़ते हैं किताबों में, बाबा बुदन पहाड़ी, केमान गुंडी और कद्रेमुख क्षेत्र और साथ ही कालाहाड़ी क्षेत्र। ये महत्वपूर्ण जो खाने हैं, खनन क्षेत्र हैं, स्थल हैं, खनन स्थल लौह अयस्क के, वो चिकमंगलूर जिले में है जो कर्नाटक में है। और बेलारी हॉस्पिटल में संदूर की पहाड़ी है। इसके अलावा अन्य जिले हैं, उनमें चित्रदुर्ग जिले, चित्रदुर्ग जिला, धारवाड़, तुमकुर और शिमोगा हॉस्पिटल आदि हैं। कद्रेमुख जो चिकमंगलूर जिले में है, वहाँ से प्राप्त खनिज का ईरान को निर्यात कर दिया जाता है। और इस कर्नाटक में प्राप्त हेमेटाइट किस्म के इस खनिज को इसका शोधन किया जाता है निकटवर्ती भद्रावती और विजयनगर इस इस्पात कारखानों से। और यहाँ इस राज्य में अनुमानित जो भंडार हैं वो आकलित किए गए हैं, उसको एक दशमलव चार पाँच अरब टन के रूप में आकलित किया गया है। इस तरह से हम कर्नाटक को सबसे ऊपर रखेंगे भंडार के दृष्टिकोण से और लौह खनिज, लौह अयस्क उत्पादन के दृष्टिकोण से। दूसरे स्थान पर उड़ीसा, कुछ दिन, कुछ वर्ष पहले यानी कि सन 2005 और 2006 में ये प्रथम स्थान पर था उत्पादन में, लेकिन वर्तमान में सेकंड स्थान रखता है। 2005-6 में जहाँ ये बत्तीस प्रतिशत उत्पादन करके भारत में प्रथम स्थान पर था, अब ये बाईस दशमलव एक तीन प्रतिशत के लगभग उत्पादन करके नवीनतम आंकड़ों के मुताबिक और द्वितीय स्थान पर है। इस राज्य से मैग्नेटाइट और हेमेटाइट दोनों प्रकार के अयस्क की प्राप्ति होती है। यहाँ हेमेटाइट अयस्क में अट्ठावन से लेकर साठ प्रतिशत तक लोह की, लोह तत्व, लोह अंश पाया जाता है। यहाँ के मुख्य जिले हैं उनमें क्योंझर, क्योंझर के भी क्षेत्र देखें हम, बांसपानी, ठकुरानी, किरुबुरु, बरसुआ और दैताड़ी पहाड़ी की क्योंझर जिला यहाँ का महत्वपूर्ण जिला है। और क्योंझर के साथ में दूसरा महत्वपूर्ण जिला है मयूरभंज। दो जिले यहाँ के महत्वपूर्ण जिले हैं, उनमें क्योंझर और मयूरभंज। मयूर मयूरभंज जिले की मुख्य खाने, मुख्य खनन स्थल हैं गुरु महिसानी, सुलेपात और बादाम पहाड़। इनके अलावा क्योंझर मयूर मयूरभंज के अलावा जो अन्य जिले हैं उनमें सुंदरगढ़, बोनाई, संबलपुर, कटक, कोरापुट मुख्य हैं। यहाँ से प्राप्त, उड़ीसा से प्राप्त लौह अयस्क का विशाखापट्टनम और पारादीप बंदरगाह द्वारा उनके द्वारा जापान और अन्य देशों को निर्यात कर दिया जाता है। और साथ में जो यहाँ से प्राप्त अयस्क है उसको भारत में इस्पात उत्पादक केंद्र है जहाँ प्रयुक्त किया जाता है, उनमें राउरकेला, बोकारो और जमशेदपुर के कारखानों में भी यहाँ के अयस्क को प्रयुक्त किया जाता है और से इसका निर्यात किया जाता है वो जापान और अन्य देशों को विशाखापट्टनम, पारादीप बंदरगाह द्वारा निर्यात किया जाता है।
तीसरा राज्य महत्वपूर्ण भारत का है कर्नाटक और उड़ीसा के बाद में तीसरा महत्वपूर्ण राज्य है छत्तीसगढ़। तीसरा स्थान है इसका उत्पादन में, लगभग 20 प्रतिशत उत्पादन किया है इसने नवीनतम आंकड़ों के मुताबिक, और यहाँ भंडार भी लगभग 18 प्रतिशत है भारत के। यहाँ हेमेटाइट अयस्क प्राप्त होता है इस राज्य से, उनमें उसमें लोहा अयस्क की मात्रा होती है पचपन से लेकर छियासठ प्रतिशत तक। और यहाँ के जो मुख्य जिले हैं, दो महत्वपूर्ण जिले हैं, एक तो बस्तर और दूसरा है दुर्ग। बस्तर जिला अकेला भारत का लगभग ग्यारह प्रतिशत लोहा पैदा करता है। बस्तर में एक प्रसिद्ध खान है विश्व की, वो है बेलाडीला खान। बेलाडीला खान विश्व एशिया की सबसे बड़ी खान है जो यंत्र सुसज्जित खान है। और और बस्तर जिले के अलावा दूसरा दुर्ग है, दूसरा जिला है वो दुर्ग है। दुर्ग जिले में दल्ली राजहरा श्रेणी, दल्ली राजहरा श्रेणी दुर्ग जिले की बहुत प्रसिद्ध है लौह अयस्क के लिए। और अन्य जिले जो यहाँ के महत्वपूर्ण हैं उनमें जबलपुर, राजगढ़, बिलासपुर, सरगुजा, बालासर, दांतेवाड़ा और राजनंदगांव को हम शामिल करते हैं। बेलाडीला, इन जिलों में बेलाडीला क्षेत्र, रावघाट क्षेत्र, जगदलपुर क्षेत्र ये मुख्य क्षेत्र हैं जहाँ लौह अयस्क का खनन होता है। और इस राज्य से प्राप्त जो लौह अयस्क है उसका अधिकांश उपयोग भिलाई के कारखाने में कर लिया जाता है। भिलाई लौह इस्पात कारखाने में यहाँ का लौह अयस्क प्रयुक्त हो जाता है और शेष का निर्यात जापान को कर दिया जाता है विशाखापट्टनम बंदरगाह के जरिए। चौथे नंबर पर गोवा, जिसका चौथा स्थान है उत्पादन में, लगभग अठारह प्रतिशत उत्पादन करता है और यहाँ भंडार ग्यारह प्रतिशत के लगभग है। ग्यारह प्रतिशत के लगभग भंडार है और अठारह प्रतिशत इस राज्य में उत्पादन होता है। लगभग इस राज्य में खानों की संख्या है वो लगभग है तीन सौ पंद्रह। यहाँ घटिया किस्म का लोहा उत्पादन होता है, लगभग पचास प्रतिशत तक ही इसमें लोहा अंश पाया जाता है। यहाँ जो प्राप्त लोहा होता है उसमें लिमोनाइट और सिडेराइट अयस्क मुख्य रूप से होता है। और यहाँ के मुख्य भंडार क्षेत्र हैं उनमें पिरना, अदोलपेल, असनोरा, ओंडा, श्रीगोवा दलदल, कुदनेम सुरला, तोलसिया, दोंगारवादो और प्रिंस सलेम मुख्य क्षेत्र हैं। यहाँ से प्राप्त लोह को, संपूर्ण लौह अयस्क को मार्म गोवा बंदरगाह के द्वारा, उसके मार्म गोवा बंदरगाह से जापान और अन्य विदेशों, विदेशी देशों को निर्यात कर दिया जाता है। यानी कि इस इस लौह अयस्क का उपयोग भारत में लौह इस्पात बनाने में नहीं किया जाता। झारखंड, झारखंड में उत्पादन के दृष्टिकोण से पांचवा जिला है। लगभग नवीनतम आंकड़ों के मुताबिक इसमें चौदह दशमलव एक एक प्रतिशत उत्पादन हुआ था और पांचवें स्थान पर रहा था, लेकिन यह भंडार है वो पच्चीस प्रतिशत है।
लगभग 25 प्रतिशत भारत का लौह अयस्क इसी जिले में है, इसी राज्य में है, झारखंड में। यहाँ हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किस्म का लौह अयस्क प्राप्त होता है और दो महत्वपूर्ण जिले हैं इस राज्य के, वो है सिंहभूम और पलामू जिले। सिंहभूम के जो मुख्य क्षेत्र हैं, इन इन सिंहभूम और पलामू का जो क्षेत्र है वहाँ की मुख्य मुख्य जो लोहा उत्पादक स्थल है उनमें बुधबुरु, कोटामातिबुरु, जिसको नोआ मंडी नोआ मंडी में है ये कोटामातिबुरु नोआ मंडी क्षेत्र में, और रोजारी बुरु, गोवा और डाल्टनगंज क्षेत्र मुख्य हैं। इसके अलावा सासगंडा। तो हमारा जब भी कई पुस्तकों में, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में, एग्जाम्स में, जब कंपटीशन एग्जाम्स में या आपको बार बार देखना पड़ेगी नोआ मंडी का है तो नोआ मंडी को हम झारखंड में दर्शाएंगे। और यहाँ के अन्य जो जिले हैं उनमें धनबाद, हजारीबाग और रांची भी महत्वपूर्ण है, जहाँ लोहा इस्पात उत्पादन, लोहा अयस्क उत्पादित होता है, प्राप्त होता है। और यहाँ की जो लोहे को, झारखंड का लोहा है उसका शोधन कुल्टी, बर्नपुर और के कार लोहा इस्पात कारखानों में किया जाता है। और ध्यान देने योग्य तथ्य ये भी है कि यही राज्य है जहाँ सर्वप्रथम लौह अयस्क का खनन प्रारंभ हुआ था। वर्तमान में भले ही पाँचवें स्थान पर हो, लेकिन इस राज्य में सबसे पहले लौह अयस्क खनन प्रारंभ हुआ था। यहाँ के जो अन्य जिले हैं धनबाद, हजारीबाग, रांची और सिंहभूम, पलामू के अलावा वो माता भूमि और हजारीबाग हजार ये भी माता भूमि जिला भी है जहाँ लौह अयस्क प्राप्त होता है। अब छोटे राज्य, इन पांच महत्वपूर्ण राज्यों के अलावा जो अन्य राज्य हैं मुख्य, उनमें महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के रत्नागिरी, देवलगांव, आंध्र प्रदेश में भी पर्याप्त मात्रा में लौह अयस्क के भंडार हैं जिनमें मैग्नेटाइट किस्म की लौह अयस्क प्राप्त होती है। इनमें कुडप्पा, नेल्लोर इत्यादि जिले महत्वपूर्ण हैं। तेलंगाना का वारंगल भी, वहाँ से भी ये लौह अयस्क प्राप्त होता है। तमिलनाडु में सलेम से लौह अयस्क प्राप्त होता है। और अन्य राज्य जिनमें बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, यहाँ भी लौह अयस्क के भंडार हैं, लेकिन बड़े स्तर पर अभी खनन प्रारंभ नहीं हुआ है इन छोटे राज्य अन्य राज्यों में। राजस्थान की हम बात कर लेते हैं, राजस्थान में कहाँ कहाँ लौह अयस्क की खानें हैं। तो राजस्थान का जो लोहा है, लौह अयस्क है, वो जलज और आग्नेय चट्टानों से प्राप्त होता है। हेमेटाइट और लिमोनाइट श्रेणी, लिमोनाइट अयस्क की यहाँ प्राप्त होती है। इनमें जयपुर का महत्वपूर्ण क्षेत्र है मोरीजा बानोला, और जयपुर दौसा सीमा पर है नीमला रायसेला, झुंझुनू जिले में डाबला सिंगाना और उदयपुर जिले में नाथरा की पाल और थूर हुंडेर। ये महत्वपूर्ण खनन स्थल हैं, महत्वपूर्ण भंडार हैं यहाँ इन स्थलों पर। और हम जान लेते हैं विश्व के महत्वपूर्ण खनन ये लौह अयस्क उत्पादित स्थलों के नाम। उनमें पूर्व सोवियत संघ, उसको सबसे ऊपर रखते हैं। उसमें उस पूर्व सोवियत संघ का जो अब नया देश है उसी से बना है यूक्रेन। वहाँ की एक महत्वपूर्ण खान है, महत्वपूर्ण खनन स्थल है जिसका नाम है क्रिवाई रोग। विश्व के संदर्भ में हम जान रहे हैं लौह अयस्क के बारे में। क्रिवाई रोग खान है वो यूक्रेन में है, क्रिवाई रोग स्थल है यूक्रेन में। और रूस के मुख्य स्थल हैं उनमें मैग्नीटोगोर्स्क पर्वत, कुजनेत्स और तागिल कुरसुआ। ब्राज़ील, ब्राज़ील के संदर्भ में जब हम जानकारी प्राप्त करेंगे तो यहाँ इटाबीरा पहाड़ी है जो कि मिनास गेराइस प्रांत में है। चीन, चीन के उत्तरी भाग में मंचूरिया है, शानटोंग, शानसी और अनसान क्षेत्रों से लौह अयस्क की प्राप्त होती है। संयुक्त राज्य अमेरिका में मेसा भी रेंज है जो सुपीरियर झील प्रदेश में है, वहाँ से लौह अयस्क की प्राप्ति होती है। और अलाबामा प्रांत, अलाबामा प्रांत से भी लौह अयस्क की प्राप्ति होती है। हालांकि इन जो देशों को अपन पढ़ रहे हैं, बड़े देशों को बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, बहुत सारे खनन स्थल हैं, लेकिन संक्षिप्त में हम यहाँ के महत्वपूर्ण स्थलों को ही जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। और इसी सन, इसी क्रम में हम आगे देखते हैं ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में के उत्तर पश्चिम भाग में उत्तर की तरफ एक क्षेत्र है पिलबरा क्षेत्र, वहाँ लौह अयस्क की अच्छी मात्रा में प्राप्ति होती है। स्वीडन में किरुना और गैलीबरा क्षेत्र है, किरुना और गैलीबरा क्षेत्र स्वीडन में है, यूरोप महाद्वीप में। और दक्षिणी अफ्रीका में ट्रांसवाल, दक्षिणी अफ्रीका जो अफ्रीका महाद्वीप का है उसमें ट्रांसवाल और पोस्ट मासबर्ग क्षेत्र महत्वपूर्ण क्षेत्र है। इस तरह से ये हमने राजस्थान, भारत और विश्व के संदर्भ में कुछ महत्वपूर्ण खनन स्थल, लौह अयस्क खनिज प्राप्ति स्थल जाने। और अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य लौह अयस्क के और देख लेते हैं। साथ ही उनमें पहला महत्वपूर्ण तथ्य है कि भारतीय विदेश व्यापार संरचना में लौह अयस्क तीसरा प्रमुख निर्यात तत्व है, जिसका निर्यात जापान और यूरोपियन देशों को भी किया जाता है। निर्यात के लिए अयस्क प्राप्ति हमारे यहाँ मुख्य रूप से उड़ीसा, कर्नाटक और गोवा से होती है और अन्य राज्यों से जो प्राप्ति होती है उसका यहाँ भारत में ही लौह इस्पात कारखानों के जरिए उसको प्रयोग कर लिया जाता है। मुख्य निर्यातक बंदरगाह हमारे देश के उनमें मार्मगोवा, हल्दिया, विशाखापट्टनम, पारादीप, चेन्नई और मंगलोर मुख्य हैं। कच्चा लोहा उत्पादन के आंकड़ों को देखें हम 2015 में तो चीन एक हज़ार एक सौ अस्सी मिलियन टन उत्पादन करके 2015 में प्रथम स्थान पर था विश्व स्तर पर। कच्चे लोहे की बात कर रहे हैं हम, ना कि लौह अयस्क की, अन्य आंकड़ों में। और दूसरे स्थान पर जापान और तीसरे स्थान पर भारत। जापान में चौरासी मिलियन टन का उत्पादन हुआ था और भारत में चौवन मिलियन टन का उत्पादन हुआ, उत्पादन हुआ था और रूस में इक्यावन मिलियन टन का उत्पादन हुआ था।
और उत्पादन के दृष्टिकोण से हम देखें तो देखो महत्वपूर्ण देश विश्व के चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, भारत और रूस। इस तरह से हमारा जो देश है भारत, वो विश्व के महत्वपूर्ण लौह अयस्क उत्पादन स्थलों में शामिल किया जाता है। ये खनिज संसाधन से संबंधित पहला पार्ट पूरा हुआ, जो सामाजिक विज्ञान कक्षा दस, भूगोल कक्षा बारहवीं के लिए भी महत्वपूर्ण है और स्नातक, परास्नातक और विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगले पार्ट में खनिज संसाधन से संबंधित अगले पार्ट में हम जानकारी प्राप्त करेंगे तांबा खनिज की, भारत, विश्व।